दोस्तों कई लोगों को उड़त दाल खाना बहुत अच्छा लगता है दाल के अलावा इसके कई तरह की डिशेस बना कर भी लोग खाते हैं जैसे वडा, डोसा, इडली, चर्टनी, आदी अगर आप भी उड़त का दाल का ज़्यादा सेवन करते हैं तो साफधान हो जाएं इससे स्वास्त सम्मंदित कई तरह की गंभीर समसाए हो सकती हैं उड़त दाल में प्रोटीन के अलावा फैट, कार्बोहेडरेट, विटामिन B, आयरेन, फॉलिक एसिड, मैगनेशियम, केलसियम और पोटेशियम भी होता है इसके बावजूद इसका ज़्यादा सेवन सेहत के लिए घातक सिद्ध हो सकता है तो दोस्तों आईए जानते हैं इसके बारे में विस्तार से, उससे पहले अगर आप चैनल पढ़ना हैं और ऐसी धिरुजान करिया चाहते हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें ज्यादा उड़त दाल खाने से हड्यों में दर्द की सिकायत हो सकती है और जिन लोगों को गठिया की बीमारी है उन्हें भूल कर भी इस दाल का सेवन नहीं करना चाहिए इस से यह समस्ये और भी ज़दा गंभी रूप ले सकती है उड़त दाल का ज़्यादा सेवन पाचन सम्मंदित समध्याओं को जन्म देता है इससे गैस, कबज, अपज, आज़, आदी की परिशानी आपको हो सकती है उड़त की दाल ज़्यादा खाने से किड्नी और गुर्दे में इस्टोन की समध्या हो सकती है अगर आपको पहले से स्टोन की समस्य है तो इस डाल का सेवन ना करें उड़ाद डाल ज़्यादा खाने से वजन तेजी से बढ़ता है अगर आप वेट लॉस कर रहे हैं तो इस डाल को सिमित मात्रा में ही खाए उड़ाद दाल सिमित मातरा में खाने से प्रोटीन वा आईरन मिलता है साथ ही इससे ब्लड शुगर कंट्रोल में रगता है दिल की सेहत और पाचन के लिए भी या दाल सही मानी जाती है दोस्तों अगर आपको भी उड़ाद दाल का सेवन करना ज्यादा पसंद है तो इससे सिमित मातरा में ही खाए नहीं तो आपको ये सभी समस्या हो सकती है तो आपको ये जानकारी कैसी लगी अगर अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ठैंक्स पर वाचिंग